अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, आज के वीडियो में बताने वाला हूं Alinma pay पे अपना अकाउंट किस तरह से बना सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा Alinma pay से भी आप आसानी से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लोकल हो या इंटरनेशनल हो, आप आसानी से फ्री में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से इस पर अकाउंट बनाकर।
जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ मोबाइल डिस्प्ले पे। तो सबसे पहले ये दोनों एप्लीकेशन आपके पास होना चाहिए, नफात एप्लीकेशन और Alinma pay. यानी नफात एप्लीकेशन पे अपना इकामा नंबर और अफसर का पासवर्ड डालकर इसे पहले रजिस्टर कर ले। उसके बाद यहाँ पे हम Alinma pay को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अरबी इंग्लिश का ऑप्शन आता है, यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से इंग्लिश भाषा कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करें, नेक्स्ट पे क्लिक करें, नेक्स्ट पे क्लिक करें। जो भी फीचर यहाँ पे दिया गया है वो शो हो रहा है। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और नीचे इकामा नंबर डालना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। मैंने ऊपर मोबाइल नंबर और नीचे इकामा नंबर डालकर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा, उस नंबर पे जो भी नंबर यहाँ पे डाले हैं उस नंबर को यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी आ चुका है। उसके बाद ऑटोमेटिक ये ले लेगा कोड, यानी डालेंगे, उसके बाद ऑटोमेटिक ओपन होगा। उसके बाद यहाँ पे चार अंकों का एक कोड लगाना है आपको, पासवर्ड जो Alinma एप्लीकेशन को ओपन करने में काम आता है। तो यहाँ मैंने डाल दिया उस नंबर को। उसके बाद यहाँ पे नफात एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा, तो डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नंबर शो होगा। ये नंबर आपके पास कुछ और भी हो सकता है, जो भी नंबर यहाँ पे शो होगा उसको याद रखना है। उसके बाद यहाँ पे गो टू नफात ऐप पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट नफात एप्लीकेशन पे आ जाएंगे। तो हम इसे ओपन कर देते हैं फिंगर से। उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे फिर से क्लिक करते हैं। उसके बाद जो भी नंबर वहाँ पे शो हो रहा था, ये नंबर मेरे पास शो हो रहा था, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी नफात एप्लीकेशन में कोड लगाए उस कोड को यहाँ पे डाल दें। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये फेस करीब में लाकर यहाँ पे ग्रीन बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इसका काम हो चुका है। उसके बाद हम डायरेक्ट वापस आते हैं और फिर से इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन है, तो इसे हम क्लिक कर देते हैं। तो देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है, ये मेरा सक्सेसफुल हो चुका है, वेरीफाई हो चुका है नफात से। तो इस तरह से आपका अकाउंट यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है, लेकिन इसे कंप्लीट वेरीफाई करना होता है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं अभी बैलेंस जीरो है क्योंकि नया अकाउंट ओपन हुआ है। उसके बाद यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करना है। अपडेट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ऊपर पे क्लिक करें और यहाँ से जो भी आप यहाँ पे काम करते हैं इससे रिलेटेड यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपका जो भी है वो नहीं मिल पाता है तो आप कोई भी ऑप्शन सेट कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉय नेम पे क्लिक करके अपने कंपनी का नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे इनकम सोर्स पे क्लिक करके पेरोल पे क्लिक कर देना है या कुछ भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मंथली इनकम पे क्लिक करके जो भी आप कमाते हैं उसी हिसाब से यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपका नेशनल एड्रेस मांगा जाएगा। नेशनल एड्रेस आप अगर नहीं बनाए हैं तो बना लीजिए, क्योंकि नेशनल एड्रेस बनाने का मैं तरीका ऑलरेडी पहले बचा बता चुका हूँ। उसमें सिटी का नाम, डिस्ट्रिक्ट यानी जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया का नाम, स्टेट नेम यानी पूरे एरिया का नाम यहाँ पे है। उसके बाद postal code, regional number, unit number, building number, ये सारा चीज़ आपको नेशनल एड्रेस बनाएंगे उस पर शो हो जाता है। तो यहाँ पे अपने हिसाब से डाल दे। मैंने सारा डिटेल्स डालकर नेक्स्ट पे क्लिक किया है तो इस तरह का ऑप्शन आ गया है, thank you, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसे हम क्लोज कर देते हैं। क्लोज करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एटीएम कार्ड का भी ऑप्शन आ चुका है। कार्ड डिटेल्स यहाँ पे शो हो रहा है। अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो इसे हम रहने देते हैं। और यहाँ पे मेरा अकाउंट कंप्लीट वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पे बीस हज़ार हर महीने में आप इसमें डाल सकते हैं और इसे भेज सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सेंड मनी, रिक्वेस्ट मनी, सादात बिल, यानी किसी का भी बिल भर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट का भी फीस भर सकते हैं, लोकल ट्रांसफ़र, इंटरनेशनल ट्रांसफ़र, यहाँ पे सभी के बारे में ये ऑप्शन दिया गया है। और यहाँ पे क्लिक करके ऐड बैलेंस का ऑप्शन है, ऐड बैलेंस भी कर सकते हैं इसमें। और यहाँ पे हर वो चीज़ दिया गया है। यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन है, ये कार्ड है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे मेन्यू है, तो यहाँ पे और भी चीज़ देख सकते हैं।